नमस्कार, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल मैनेजमेंट पर। दोस्तों, पिछले एक साल में मैंने कोई भी वीडियो इस चैनल पर अपलोड नहीं किया है, क्योंकि उसके पीछे कुछ रीजंस रहे जिसके डिटेल में मैं जाना नहीं चाहूँगा, क्योंकि अननेसेसरली टाइम वेस्ट होगा। लेकिन हाँ, यहाँ से आगे जरूर मैं कोशिश करूंगा कि at least one video per day के हिसाब से मैं इस चैनल पर अपलोड करता रहूं और आपका जो भी इन्वेस्टमेंट स्टॉक मार्केट के रिलेटेड नॉलेज है उसको इन्हांस करने में कंट्रीब्यूशन अपना देता रहूं। एक चीज यहाँ पर मैं और ऐड करना चाहूंगा, अगर एक साल पहले के आप वीडियो देखें तो उसमें हर वीडियो में आपको Kumar Finance के नाम से ये चैनल चलता हुआ दिखेगा, लेकिन हाल फिलहाल मैंने इस चैनल का नाम चेंज कर दिया है, क्योंकि मैनेजमेंट के नाम से ही मैंने एक वेबसाइट भी स्टार्ट किया है जहां पर आपको स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट के रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल देखने को मिलेंगे। अगर आप उन आर्टिकल को रीड करने के लिए इंटरेस्टेड है और वहां से कुछ लर्निंग लेना चाहते हैं तो www.management.com पे विजिट कर सकते हैं या इसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है वहां से इस साइट पर जा सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ते हुए मैं बताना चाहूंगा, इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूं उस स्टॉक का नाम वरुण बेवरेजेस लिमिटेड है और पिछले एक साल के Return की बात किया जाए तो ये अपने बॉटम लाइन चार सौ बयासी रुपया में ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का Return दे चुका है अपने इन्वेस्टर्स को और एक्यूरेटली अगर इसको कैलकुलेट किया जाए तो ऑलमोस्ट ये सत्तर परसेंट से ज्यादा का Return दिया है। अगर पिछले तीन साल का डेटा देखा जाए तो ऑलमोस्ट ये अपने इन्वेस्टर्स का पांच गुना पैसा किया है, जबकि पिछले पांच साल में ये अपने इन्वेस्टर्स का पैसा 7.5 टाइम्स कर चुका है। यानी देखा जाए तो पिछले पांच साल का डेटा हो, तीन साल का डेटा हो या पिछले दस साल का डेटा हो, अपने इन्वेस्टर्स को एक तरह से इसने पैसा मल्टीपल या Multibagger करके दिया है। तो क्या यहाँ से इस शेयर में इतना अभी भी दम बचा है कि आने वाले टाइम में ये अपने इन्वेस्टर्स को एक बार फिर से Multibagger या कम से कम एक बहुत अच्छा और स्ट्रॉन्ग Return दे सके? प्रेजेंट टाइम में इसका स्टैट्स कैसा दिख रहा है, फ्यूचर में इसका ग्रोथ प्रोस्पेक्ट कैसा है और आने वाले टाइम में क्या-क्या चैलेंजेस इस कंपनी को फेस करने पड़ सकते हैं, ये पूरा डिटेल इस वीडियो के माध्यम से हम जाने। उसके पहले मैं कहना चाहूंगा, अगर आप नए हैं इस चैनल पर या अब तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले टाइम में जब भी कोई वीडियो इस चैनल पर अपलोड हो नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के इतिहास पर नजर डाला जाए तो ये पेप्सिको के साथ एसोसिएटेड है करीब 1990 से, और वहां से देखा जाए तो पेप्सिको कंपनी के लिए न सिर्फ इंडिया में बल्कि इंडिया के बाहर भी बहुत सारे ऐसे देश देखने को मिलेंगे जिसके लिए ये प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करके और उनके बिहाफ में सप्लाई करती है। पेप्सिको के साथ न सिर्फ इसका एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन है बल्कि पिछले कुछ सालों का अगर रिकॉर्ड देखा जाए तो पेप्सिको के ग्रोथ में जो कंट्रीब्यूशन रहा वरुण बेवरेजेस का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंट्रीब्यूशन है। और सेम चीज वरुण बेवरेजेस के केस में भी अप्लाई होता है, क्योंकि पेप्सिको की वजह से वरुण बेवरेजेस के भी जो प्रोडक्ट है उसमें एक अच्छा खासा उछाल देखने को मिला है, जिसकी वजह से न सिर्फ इसका इम्पैक्ट इसके ग्रोथ हिस्ट्री पर आपको देखने को मिलेगा बल्कि इसका शेयर प्राइस भी है जो पिछले सात आठ सालों में एक बहुत ही बड़ा Multibagger Return बना के दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। अगर इसके कुछ की फिनेंशियल पर नजर डाला जाए तो प्रेजेंट टाइम में इसका मार्केट कैप एक लाख बाईस हजार आठ सौ उनसठ करोड़ का है, यानी ये एक लार्ज कैप की कंपनी है। स्टॉक भी जरूर थोड़ा सा आपको डरावना दिखेगा क्योंकि ये 50 के ऊपर 65.4 है, लेकिन अगर ग्रोथ वाइज देखा जाए तो पिछले 10 साल में जिस तरह से इस कंपनी ने परफॉर्मेंस करके दिया है या जो भी कंपनी इस टाइप के परफॉर्मेंस करके दी है मार्केट में, उसका स्टॉक भी ऑलमोस्ट आपको 50 या इसके ऊपर ही देखने को मिलेगा। इसका Return on capital employed का परसेंटेज 27.4%, Return on equity का परसेंटेज 33.5% है और दोनों को देखा जाए तो ये काफी स्ट्रॉन्ग और अच्छा माना जा सकता है। बुक वैल्यू इसका फिलहाल मात्र पचास रुपया है और शेयर के करंट मार्केट प्राइस से कंपेयर करके देखा जाए तो इस शेयर का करंट मार्केट प्राइस अपने बुक वैल्यू से करीब करीब नौ गुना ज्यादा चल रहा है। फेस वैल्यू फिलहाल पांच रुपया देखने को मिल रहा है क्योंकि तीन चार महीना पहले ही इस स्टॉक में एक स्प्लिट आया था जिसकी वजह से फेस वैल्यू जो पहले दस रुपया हुआ करता था वो घट के फिलहाल पांच रुपया हो चुका है। जून 2023 में स्प्लिट होने के पहले इस कंपनी के मैनेजमेंट इसके शेयर होल्डर्स को तीन बार बोनस शेयर भी इशू कर चुके हैं। जबकि डिविडेंड के बारे में बात किया जाए तो ये अपने इन्वेस्टर्स को कोई खास डिविडेंड ऑफर नहीं करती है। दोस्तों, जैसे कि मैंने बताया, वरुण बेवरेजेज PepsiCo के साथ वर्ल्ड वाइड काफी लंबे टाइम से एसोसिएटेड है और प्रेजेंट टाइम में देखा जाए तो ये company carbonated soft drinks, non carbonated soft drinks का पैकेजिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोडक्शन करती है, जो कि PepsiCo ट्रेडमार्क के अंडर सेल किया जाता है। PepsiCo ब्रांड के अंडर जो प्रोडक्ट सेल होते हैं उसमें Pepsi, seven up, Mirinda orange, Mountain Dew, Tropicana juices जैसे कुछ फेमस प्रोडक्ट शामिल है। Varun Beverages Limited के मैनेजमेंट के बारे में बात किया जाए तो इनका भी रेपुटेशन काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि ये कंपनी आरजे कॉर्पोरेशन के अंडर रन करती है, जो कि न सिर्फ बेवरेजेस सेक्टर में एक स्ट्रॉन्ग होल्ड रखती है बल्कि क्यूएसआर सेक्टर में भी एक लार्जेस्ट फ्रेंचाइजी है। Pizza Hut, KFC, Cream Bell और कोस्टा कॉफी जैसे ब्रांड्स का इंडिया में। ये कंपनी फिलहाल छह कंट्रीज में अपना बिजनेस ऑपरेट करती है, जिसमें तीन इंडिया और या इसके सब कंटिनेंट है, जैसे इंडिया, श्रीलंका और नेपाल, जहां से इसको अपने बिजनेस में 85% का रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन आता है। जबकि तीन जो दूसरे देश हैं वो अफ्रीका से बिलोंग करते हैं, जैसे मोरक्को, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, जहां से ऑलमोस्ट इसको 15% का अपना रेवेन्यू जनरेट होता है। करेंटली इस कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी काफी स्ट्रांग है क्योंकि केवल इंडिया में देखा जाए तो अक्रॉस द बहुत सारे स्टेट्स इसके करीब 37 मैन्युफैक्चरिंग यूनिट अवेलेबल है, 6 इंटरनेशनली अवेलेबल है। सप्लाई चेन में इसका 110 से ज्यादा ऑन डिपो है, 2500 से ज्यादा ऑन व्हीकल है, जबकि 2400 से ज्यादा अक्रॉस द वर्ल्ड इसके प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूटर्स है। अगर हम सेल्स वॉल्यूम की बात करें तो दिसंबर 2022 डेटा के अकॉर्डिंग 70% इसका वॉल्यूम केवल कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक से आता है, जबकि 23% का वॉल्यूम इसका वाटर और 7% का वॉल्यूम इसके नॉन कार्बोनेटेड बेवरेजेस सेलिंग से आता है।
Video में आगे बढ़ते हुए इस कंपनी का कैसा फ्यूचर में प्रोस्पेक्ट बन रहा है, आने वाले टाइम में की चैलेंजेस क्या हो सकते हैं और प्रेजेंट टाइम में इसके मैनेजमेंट का क्या कैपेक्स प्लान है, इसके बारे में जानें। उसके पहले इसका कुछ डिटेल एनालिसिस हम फाइनेंशियल एस्पेक्ट का कर लेते हैं। दोस्तों, वरुण बेवरेजेस के क्वार्टरली रिजल्ट पर नजर डाला जाए तो इसका सेल्स जून 2020 से लेकर जून 2023 के बीच में लगातार ग्रो करता हुआ दिखेगा। हालांकि बीच में थोड़ा बहुत आपको फ्लक्चुएशन जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि जैसा कि आपको आइडिया होगा ये कंपनी जिस सेगमेंट में काम करती है और जो इसके प्रोडक्ट का रेंज है उसका सेल्स नॉर्मली गर्मी और बरसात के सीजन में ज्यादा होता है, जबकि ठंड के मौसम में थोड़ा सा कम हो जाता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस कंपनी का जून 2020 में जो 378 करोड़ का था वो बढ़ते बढ़ते जून 2023 में 1511 करोड़ का हो गया है। यानी पिछले तीन साल के डेटा पर नजर डाला जाए तो चाहे इसका सेल्स हो या ऑपरेटिंग प्रॉफिट हो, ऑलमोस्ट आपको चार से पांच गुना होता हुआ दिखेगा। इसके annual profit and loss statement पर भी नजर डाला जाए तो लगातार आपको यहाँ पर हाई ग्रोथ आता हुआ दिखेगा, क्योंकि पिछले 10 साल में इसका कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ करीब 22 परसेंट के रेट से बढ़ा है, पांच साल में 27 परसेंट, तीन साल में 23 परसेंट और पिछले एक साल में 25 परसेंट रहा है। यहाँ पर जो एक चीज कॉमन आपको नजर आएगा, लगातार पिछले 10 सालों से इसका सेल्स ग्रोथ ये एनुअल बेसिस पर आपको 20 परसेंट के ऊपर ही नजर आएगा। कंपाउंडेड प्रॉफिट पर नजर डाला जाए तो यहाँ पर ये अपने सेल्स ग्रोथ को लगातार बीट करता हुआ नजर आएगा, क्योंकि पिछले 10 साल में इसका प्रॉफिट ग्रोथ इक्यावन परसेंट, पांच साल में उनचास परसेंट, तीन साल में उनचास परसेंट और पिछले एक साल में एक बार फिर से पैंतालीस परसेंट रहा है। यानी इसका कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ पिछले 10 साल में लगातार 45 परसेंट से लेकर इक्यावन परसेंट के रेंज में बना हुआ है। स्टॉक प्राइस सीएजीआर पर नजर डाला जाए तो यहाँ पर भी आपको जबरदस्त ग्रोथ आता हुआ दिखेगा और जैसा कि मैंने बताया ये अपने इन्वेस्टर्स को पिछले सात आठ सालों में ऑलमोस्ट एक बहुत ही बड़ा Multibagger Return बना के दिया है, जिसकी वजह से पिछले पांच साल में इसका स्टॉक प्राइस सीएजीआर चौवन परसेंट रहा है, तीन साल में तिरासी परसेंट और पिछले एक साल में इक्यासी परसेंट। आपको रिटर्न ऑन इक्विटी में भी लगातार इंप्रूवमेंट होता हुआ दिखेगा, क्योंकि पिछले 10 साल में ये 28 परसेंट, पांच साल में 21 परसेंट, तीन साल में 22 परसेंट और पिछले एक साल में ये 34 परसेंट सबसे अच्छा रहा है। बैलेंस शीट पर भी नजर डाला जाए तो यहाँ पर भी कोई कंसर्न नजर नहीं आता है, क्योंकि रिजर्व इसका भले ही दिसंबर 2014 में सबसे कम 9 करोड़ का हुआ करता था, लेकिन यहाँ से मैनेजमेंट ने जबरदस्त इंप्रूवमेंट और काम दिखाते हुए लगातार इसको ग्रो किया है, जिसकी वजह से जून 2023 क्वार्टर रिपोर्ट के हिसाब से इसके पास पाँच हज़ार आठ सौ उनतालीस करोड़ का रिजर्व हो गया है। और वहीं पर अगर बोरोइंग पार्ट पर हम नजर डालें तो दिसंबर 2014 में जो इस कंपनी के ऊपर करीब 2415 करोड़ की लाइबिलिटीज यानी कर्ज हुआ करता था, वो थोड़ा सा बढ़ते हुए सैंतीस सौ छब्बीस करोड़ तक पहुंचा है। स्वॉट एनालिसिस में भी ये कंपनी बिल्कुल ही खरा उतरती हुई नजर आ रही है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में स्ट्रेंथ इसका तेरह, अपॉर्चुनिटी एक यानी पॉजिटिव साइड में चौदह का स्कोर हो रहा है, जबकि निगेटिव साइड में मात्र दो वीकनेसेस निकल कर आ रहे हैं और उसमें से एक वीकनेस नेग्लिजिबल माना जा सकता है, क्योंकि ये है म्यूचुअल फंड ने पिछले कुछ क्वार्टर्स में अपनी होल्डिंग कम की है। इस कंपनी और शेयर में होल्डिंग की बात करें तो ये भी काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है, क्योंकि प्रोमोटर्स की होल्डिंग मार्च 2022 से लेकर जून 2023 के बीच में ऑलमोस्ट कांस्टेंट बना हुआ है। जरूर यहाँ पर आपको ऑलमोस्ट सवा परसेंट के आसपास गिरावट आता हुआ दिखेगा, लेकिन अभी भी ये साठ परसेंट के ऊपर बना हुआ है। इंडियन म्यूचुअल फंड्स कंपनी ने जरूर अपना स्टेक काफी कम किया है, क्योंकि मार्च 2022 में उनकी होल्डिंग जो 5.89 परसेंट थी वो लगातार कम होते हुए 2.37 परसेंट तक हो गया है। अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन का कोई बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक या कंपनी में नहीं रहा है, क्योंकि मार्च 2022 में उनकी होल्डिंग जो 1.31 परसेंट थी, यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा गिरावट आता हुआ दिखेगा और फिलहाल ये 0.79 परसेंट पहुंचा है। जबकि फॉरेन इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग में आपको जबरदस्त ग्रोथ आता हुआ दिखेगा, क्योंकि मार्च 2022 में उनकी होल्डिंग 21 परसेंट थी, जिसमें करीब आपको पौने छह परसेंट के आसपास ग्रोथ आता हुआ दिखेगा और जून 2023 में ये बढ़ के छब्बीस दशमलव सात एक परसेंट हुआ है। और अगर यहाँ के डायग्राम पर आप नजर डालें तो लगातार इनकी होल्डिंग में बढ़ोतरी ही देखने को मिलेगी। फाइनली अगर हम रिटेल एंड अदर्स की होल्डिंग पर नजर डालें तो ये भी ऑलमोस्ट आपको कांस्टेंट या थोड़ी सी कम होते हुए दिखेगी, क्योंकि ये 6.87 परसेंट से कम होकर 6.5 परसेंट हुआ है इस पीरियड में। लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए और मेरे अकॉर्डिंग जो मैं काफी स्ट्रांगली फील करता हूं, अगर किसी कंपनी के स्टेक होल्डिंग पैटर्न में चाहे डीआई हो, एफआई हो, इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग हो, अगर इसमें ओवरऑल ग्रोथ नजर आता है और रिटेल की होल्डिंग में थोड़ी सी कमी आती हुई दिखती है तो इसको काफी पॉजिटिव और एक अच्छा साइन माना जा सकता है उस कंपनी और उस शेयर के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को लेकर। फोरकास्ट और रेटिंग पर नजर डाला जाए तो यहाँ पर भी आपको एक पॉजिटिव साइन आता हुआ दिखेगा, क्योंकि 15 एनालिस्ट ने जो अपना ओपिनियन शेयर किया है इस शेयर को लेकर आने वाले फ्यूचर के लिए, उसमें 80 परसेंट एनालिस्ट का मानना है चाहे इस शेयर का प्राइस ग्रोथ हो, कंपनी का बिजनेस ग्रोथ हो या प्रॉफिट ग्रोथ हो, अच्छा बना रहेगा। दोस्तों ये तो रहा वरुण बेवरेजेस लिमिटेड का पास्ट परफॉर्मेंस, जिसमें हमने देखा चाहे इस कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ हो, सेल्स ग्रोथ हो या शेयर प्राइस ग्रोथ हो, कैसा है। लेकिन पर्सनली मैं ऐसा फील करता हूं किसी भी कंपनी का पास्ट परफॉर्मेंस देखना तो जरूरी है ही। जिस लेवल पर उस शेयर को आप बाई करना चाहते हैं वहां से उसका फ्यूचर में प्रोस्पेक्ट कैसा बन रहा है, क्या चैलेंजेस हो सकते हैं और कंपनी का मैनेजमेंट कहाँ इन्वेस्ट कर रहा है और कहाँ से पैसा अपना निकाल रहा है। इसलिए वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के फ्यूचर प्रोस्पेक्ट को समझने के लिए सबसे पहले हम देख लेते हैं प्रेजेंट टाइम में कंपनी का क्या प्लान चल रहा है, कहाँ पे इनका इन्वेस्टमेंट हो रहा है। दोस्तों जैसा कि आपको आइडिया होगा, ये कंपनी जिस बिजनेस सेगमेंट में है वहां पर प्लास्टिक का काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है या दूसरे टाइप के जो पैकेजिंग प्रोडक्ट है उसको काफी इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ओवरऑल देखा जाए तो इन्वायरमेंट के लिए अच्छा नहीं है, जिसके लिए इस कंपनी ने भी इन्वायरमेंट को लेकर या गवर्नमेंट के किसी भी नोटिस को अवॉइड किया जा सके काफी वर्किंग कर रही है। और प्रेजेंट टाइम में जो भी पैकेजिंग के लिए प्रोडक्ट ये कंपनी इस्तेमाल करती है, चाहे वो प्लास्टिक का हो या दूसरे टाइप के मटेरियल हो, जिसमें ऑलमोस्ट 70 परसेंट या 73 परसेंट के आसपास उसको रिसाइकिल करके वापस इस्तेमाल कर लेती है। लेकिन कंपनी का टारगेट है जो भी प्रोडक्ट वो पैकेजिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं उसको 100 परसेंट रिसाइकिल करके वापस इस्तेमाल किया जाए। 2019 में ही पेप्सिको ने वरुण बेवरेजेस के साथ अपने लाइसेंस एग्रीमेंट का एक्सटेंशन भी दे दिया है, जो सितंबर 2022 में एक्सपायर कर रहा था। अब ये अक्टूबर 2022 से लेकर 30 अप्रैल दो तक के लिए होगा, यानी आने वाले 16 साल तक लगातार वरुण बेवरेजेस पेप्सिको के लिए काम करती रहेगी और जो भी उनका रिक्वायरमेंट प्रोडक्ट है उसका मैन्युफैक्चरिंग, उसका डिस्ट्रीब्यूशन, पैकेजिंग वगैरह इसके द्वारा किया जाता रहेगा। हम यहाँ पर अगर हम वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के मैनेजमेंट के बारे में बात करें तो उनका कैपेक्स प्लान भी फिलहाल काफी स्ट्रांग नजर आ रहा है, क्योंकि वो अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट का एक्सपेंशन कर रहे हैं और ऑलरेडी वो 6300 मिलियन डॉलर करीब एलोकेट कर चुके हैं, जिसका इस्तेमाल बिहार, जम्मू एंड कश्मीर में ग्रीन फील्ड एक्सपेंशन को लेकर किया जाने वाला है। इसके मैनेजमेंट द्वारा 2500 मिलियन डॉलर का कैपेक्स प्लान मोरक्को और जिम्बाब्वे के लिए किया गया है, जो कि ब्राउन फील्ड एक्सपेंशन के लिए होगा। इसके एडिशन में ये कंपनी ऑलरेडी 3700 बिलियन रुपीस का प्लान कर रखा है लैंड परचेज के लिए, ताकि फाइनेंशियल ईयर 2024 से 25 में जो करंट टाइम में इसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको एक्सपेंड किया जा सके। इसके अलावा छह हज़ार छियासठ मिलियन रुपीस का इन्होंने ग्रीन फील्ड एक्सपेंशन को लेकर रिजर्व कर रखा है, जो आने वाले टाइम में आपको राजस्थान और मध्य प्रदेश में होता हुआ दिखेगा। दोस्तों यहाँ पर एक चीज के लिए मैं माफी मांगना चाहूंगा, जो मैंने यहाँ पर डॉलर के बारे में बात किया है वो एक्चुअली डॉलर नहीं करीब रुपीज है, इसलिए आप वो अगर कैलकुलेट कर रहे हैं तो उसी हिसाब से कैलकुलेट करिएगा। दोस्तों ये तो रहा वरुण बेवरेजेस लिमिटेड के बारे में वो सारे अच्छी चीजें, चाहे इसका फाइनेंशियल एस्पेक्ट हो, फ्यूचर में ग्रोथ प्रोस्पेक्ट हो या कंपनी के मैनेजमेंट का कैपेक्स प्लान हो। लेकिन अब मैं यहाँ पर कुछ चैलेंजेस और की रिस्क के बारे में बात करना चाहूंगा जो आने वाले टाइम में इस कंपनी को फेस करने होंगे या उसके कंप्लायंस करने होंगे। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो प्रेजेंट टाइम में कंपनी का नो डाउट बिजनेस काफी अच्छा चल रहा है, इसका प्रोस्पेक्ट भी काफी अच्छा दिख रहा है, लेकिन चूंकि इस कंपनी का बिजनेस हैवीली डिपेंडेंट है पेप्सिको पे, इसलिए पेप्सिको कंपनी अगर आने वाले टाइम में किसी और कंपनी के साथ अपना एसोसिएशन करती है, फिर वरुण बेवरेजेस लिमिटेड का प्रोडक्ट जो पेप्सिको फिलहाल खरीद रही है उसके वॉल्यूम में गिरावट आ सकती है। इसके अलावा जिस सेगमेंट में ये कंपनी अपना बिजनेस कर रही है वहां पर चाहे इंडियन गवर्नमेंट हो, अफ्रीकन गवर्नमेंट हो या इंडिया के सब कंटिनेंट गवर्नमेंट हो, वो लगातार वहां पर रेगुलेटरी रिस्क बने रहता है, क्योंकि इन्वायरमेंट को लेकर न सिर्फ इंडिया बल्कि अक्रॉस द वर्ल्ड बहुत सारे देश अब धीरे धीरे कॉन्शियस होते जा रहे हैं। और अगर जो इनका टारगेट है रिसाइकलिंग को लेकर, जो भी प्रोडक्ट ये अपने पैकेजिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं, अगर उसको ये अचीव नहीं करते हैं वहां पर कोई नोटिस आ सकता है और जिसका कंप्लायंस करने में इनको तकलीफ फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए इस कंपनी का मैनेजमेंट रिसाइकलिंग को लेकर प्लान और टारगेट लेकर चल रहा है, निश्चित ही उस पर स्मूथली इनको आगे बढ़ते रहना होगा।
फाइनली इस video को कंक्लूड करते हुए अगर मैं अपने ओपिनियन की बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है निश्चित ही जो इस कंपनी के आने वाले टाइम में चैलेंजेस रहने वाले हैं, नॉर्मल कंडीशन से थोड़ा सा भी हालात अगर निगेटिव होते हैं तो उसका एक बहुत बड़ा निगेटिव इम्पैक्ट इसके बिजनेस पर आता हुआ दिख सकता है। लेकिन अब तक जिस तरह से इस कंपनी का परफॉर्मेंस रहा है वो काफ़ी अच्छा और स्ट्रांग माना जा सकता है। जो इस कंपनी का प्रोडक्ट रेंज है आने वाले टाइम में वहां पर एक अच्छा ग्रोथ बना रहेगा। हाँ जरूर यहां पर मैं आपको अलर्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस शेयर को करंट मार्केट प्राइस पर बाई करके चलना चाहते हैं, फ्यूचर में एक अच्छा और स्ट्रॉन्ग Return पाना चाहते हैं, इसको कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन आपको हमेशा इसके क्वार्टरली रिजल्ट पर नजर बनाए रखना होगा और इसके रिलेटेड जो भी गवर्नमेंट के रेगुलेटरी रिस्क हैं या जो उनके नोटिफिकेशन है उस पर भी एक नज़र बना के रखनी चाहिए, क्योंकि शायद आपको आइडिया होगा जिस तरह से पिछले कुछ महीनों में Indian government online gaming companies को लेकर टाइट या सख्त हुई है, उस सेक्टर से आने वाली जो भी कंपनीज हैं उनके शेयर प्राइस धड़ाम हो चुके हैं। इसलिए अगर ऐसा नोटिफिकेशन कोई इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से इस सेक्टर के लिए आता है फिर वरुण बेवरेजेस लिमिटेड जैसे कंपनी के शेयर से निकलना ही बेटर होगा। लेकिन जो प्रेजेंट सिनेरियो है या फ्यूचर का प्रोस्पेक्ट बन रहा है उसके अकॉर्डिंग इस शेयर के टारगेट प्राइस के बारे में मैं बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है यहां से आने वाले तीन साल में जरूर इस शेयर का प्राइस करीब डबल हो सकता है और मेरा इस शेयर को लेकर टारगेट प्राइस करीब 2000 के आसपास रहेगा। इसलिए अगर आप चाहें तो इस शेयर को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने के बारे में कंसीडर कर सकते हैं या एटलीस्ट अपने रडार पर रख सकते हैं। ये video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अगर पसंद आए तो लाइक का बटन प्रेस करके अपने सर्किल में इसका लिंक अपने दोस्तों मित्रों के साथ जरूर शेयर करें जो इस शेयर के लिए इंटरेस्टेड है। पूरा video देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।